Hello students, welcome to channel Maths Mint by Kamlesh. अभी मैं सॉल्व करूंगा CLASS 9 के लिए maths exercise 5.2, question number है 4। इस क्वेश्चन में 6 पार्ट्स है, 1 पार्ट 2 थर्ड पार्ट हमने लास्ट वीडियो में करके दिखाया है। इसमें मैं करूंगा पार्ट 4 से लेकर पार्ट 6 तक। ये चैप्टर Polynomials है, Ncert बुक से लिया गया है, ठीक है। I hope you will please like, share and subscribe this channel. Thanks. Question है expand each of the following using suitable identities. ये सारा क्वेश्चन है, ये 4, ये 5 और ये 6, ये तीन पार्ट्स अभी मैं सॉल्व करूंगा इसका। इसको मैं क्या कह रहा है कि इसको सॉल्व करने के लिए यूजिंग आइडेंटिटीज, जो सुटेबल आइडेंटिटीज है उसको यूज करते हुए इसको सॉल्व करना है। तो इसमें हम क्या देखते हैं, ये ट्राइनोमियल एक्सप्रेशन है, तीन टर्म्स है इसमें, ट्राइनोमियल है। इससे पहले हमने क्लास 8 में ही देखा था बाइनोमियल का स्क्वायर कैसे निकालते हैं, तो उसका आइडेंटिटी था ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो होता था A square plus A square plus B square plus two A B, ये था ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। ये बाइनोमियल का होल स्क्वायर था, लेकिन ये ट्राइनोमियल है, इसका आइडेंटिटी क्या होता है वो देखते हैं, उसके बाद उसी आइडेंटिटीज पर सॉल्व करेंगे। तो लिखेंगे इसमें By using identity, identity इसका क्या होता है, A plus B plus C का whole square equal to A square plus B square plus C square. Binomials में ए स्क्वायर बी स्क्वायर होता ही था, इसमें ट्राइनोमियल है तो A square B square C square डाल देंगे। बाइनोमियल में टू ए बी था ही तो प्लस टू ए बी डाल देंगे। अब टू बी सी होगा, ए बी हो गया, अब बी सी होगा, तो टू बी सी और बी सी के बाद फिर सी ए होगा, तो टू सी ए। यही इसका आइडेंटिटीज है, याद रखने के लिए ऐसे ही करना है। A plus B square plus C square कर देंगे, टू ए बी पहले ही था, अब ए बी के बाद बी सी और फिर सी ए, तो two B C plus two C A, यही आइडेंटिटी है, इसी को हम इसमें यूज करेंगे। अब इसमें आप ये देखते होंगे कि ये प्लस है सारा, इसमें माइनस है, तो प्लस डाल करके माइनस सेवन बी लेंगे बी के जगह पर, फिर प्लस डाल लेंगे माइनस सी लेंगे सी के जगह पर। तो लिख देंगे यहाँ here let a is equal to three a, b is equal to, इसमें जो बी है इसके जगह पर ले लेंगे माइनस सेवन बी। इस तरह से करेंगे तो गलती नहीं होगी। C equal to minus c, ये हो गया। अब लिखेंगे then Three A minus seven B minus C का स्क्वायर हो जाएगा क्या, ए स्क्वायर, तो ए हमारा क्या है, थ्री ए है, थ्री ए का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर में डाल देंगे माइनस सेवन बी का स्क्वायर, सी स्क्वायर में डाल देंगे यहाँ के सी स्क्वायर में माइनस सी का स्क्वायर प्लस टू डालेंगे। ए क्या है मेरा थ्री ए, तो इंटू थ्री ए, बी कितना है minus seven B into minus seven B, two A B हो गया, प्लस क्या डालेंगे टू बी कितना है माइनस सेवन बी, तो माइनस सेवन बी, सी कितना है माइनस सी, तो माइनस सी डाल दिया, टू सी ए है प्लस टू देंगे, सी के जगह पर देंगे माइनस सी, ए के जगह पर देंगे थ्री ए। ठीक है, इतना आइडेंटिटीज हम जान गए, ए बी सी के जगह पर लिख दिया क्या क्या इसमें वैल्यू है, और उसी के बेस पर इसमें से हम इसको एडजस्ट कर लेंगे, इसको लिख लेंगे, एक्सप्लेन, एक्सप्लेन कर देंगे। अब क्या करेंगे, अब इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री का ए स्क्वायर का थ्री थ्री जा nine, A square minus seven into minus seven square है, तो minus seven into minus seven plus हो जाएगा, सेवन का फोर्टी नाइन हो गया, बी स्क्वायर हो गया, minus C into minus C plus C square हो गया। अब यहाँ देखते हैं एक माइनस है बाकी सब प्लस है, तो एक माइनस होने से क्या होता है, माइनस ही होगा, जब ऑड नंबर में माइनस का साइन होगा तो रिजल्टेंट माइनस होगा, तो यहाँ माइनस डाल दिया। Three into six, six into seven forty two A और B, forty two A B हो गया। प्लस अब क्या डालेंगे इसमें, प्लस इसलिए डाला कि यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, माइनस अगर इवन हो नंबर में तो ये प्लस होता है, तो टू इंटू सेवन फोर्टीन और ये हो जाएगा फोर्टीन बी और सी। ठीक है, अब यहाँ फिर ऑड नंबर में माइनस है, एक ही माइनस है तो माइनस डाल देंगे, three into two six C A, यही इसका आंसर हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी वैसे ही करेंगे, लिख देंगे by using identity A plus B plus C का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, अभी बताया था, इसको एकदम साथ ही साथ आपको याद कर लेना है, दो तीन बार बोलूँगा अपने याद हो जाएगा। तो ये हो जाएगा A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. ठीक है, अब here Let a is equal to, a is equal to कितना हो जाएगा minus two x, a is equal to minus two x, b equal to हो जाएगा five y, c equal to हो जाएगा, इस आइडेंटिटी के आधार पर ए के जगह पर ये लिखेंगे, बी के जगह पर ये लिखेंगे, सी के जगह पर माइनस थ्री जेड लिखेंगे। ठीक है, अब हो जाएगा then minus two x plus five y minus three z square, ये हो जाएगा ए स्क्वायर, तो माइनस टू एक्स है ए के जगह पर, उसका स्क्वायर डाल देंगे, बी के जगह पर फाइव वाई का स्क्वायर डाल देंगे, सी के जगह पर माइनस थ्री जेड का स्क्वायर डाल देंगे, प्लस टू डाल देंगे, ए के जगह पर कितना है minus two x, minus two x, B के जगह पर कितना है फाइव वाई, फाइव वाई डाल दिया, टू ए बी हो गया, plus two B C, B कितना है फाइव वाई, सी कितना है माइनस थ्री जेड। ठीक है, फिर क्या हो जाएगा टू सी ए, तो सी कितना है minus three z, minus three z, a कितना है माइनस टू एक्स, तो इंटू माइनस टू एक्स। इसी पैटर्न में इसको सेट कर दिया, सेटल कर दिया सभी को। अब इसको क्या करेंगे, सिंप्लीफाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा टू माइनस टू का square minus minus plus four x square हो जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा फाइव का स्क्वायर, वाई स्क्वायर हो गया, ये minus three into minus three plus nine हो जाएगा जेड स्क्वायर। अब इसमें देखते हैं एक ही माइनस है, ऑड नंबर में माइनस का ये है साइन है, तो इसलिए माइनस हो जाएगा यहाँ, two into two four, four into five twenty, twenty x y. अब इसमें क्या देखते हैं, इसमें भी क्या है, ऑड में ही माइनस है, एक है, तो two into five ten into three thirty minus thirty y z. अब इसमें देखते हैं माइनस और माइनस इवन संख्या में है माइनस का साइन, तो इसलिए प्लस हो जाएगा, तो प्लस डाल देंगे, two into three six into two twelve, ये हो जाएगा जेड एक्स, यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब सिक्स्थ पार्ट है इसका, लास्ट क्वेश्चन, इसमें भी लिखेंगे by using identity A plus B plus C का whole square equal to A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. ये आइडेंटिटी लिख देंगे, उसी आइडेंटिटी पर इसको सेटल कर देंगे, तो इसमें लिख देंगे हेयर, इस क्वेश्चन में क्या है, here let A equal to One by four A B equal to minus का साइन है तो माइनस के साथ लेंगे, प्लस में लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है, नहीं कुछ लिखते हैं तो प्लस ही माना जाता है। तो minus one by two B और सी के जगह पर हो गया वन, तो लिख देंगे then one by four A minus one by two B plus one का स्क्वायर हो जाएगा होल स्क्वायर। ए स्क्वायर के जगह पर वन बाई फोर का स्क्वायर डाल देंगे ए का, बी के जगह पर डाल देंगे plus minus one by two B का होल स्क्वायर डाल देंगे, सी स्क्वायर के जगह पर डाल देंगे वन का स्क्वायर डाल देंगे, प्लस टू ए के जगह पर डाल देंगे one by four A, B के जगह पर डाल देंगे minus one by two B into minus one by two B plus two B C, two B कितना है minus one by two B, C कितना है वन है, फिर plus two A C two डाल दिया, सी के जगह पर सी ए में क्या होगा वन हो गया और ए के जगह पर वन बाई फोर ए डाल दिया। इसी हिसाब से आइडेंटिटी पर इसको अरेंज कर दिया। अब इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, ये हो जाएगा वन बाई फोर का square one by sixteen A square minus one by two into minus one by two plus one by four हो जाएगा, plus one by four B का स्क्वायर डाल देंगे, वन का स्क्वायर वन ही होता है। अब ये क्या हो गया, यहाँ ये one two into one by four two से कैंसिल हो जाएगा टू टाइम, तो अब ये क्या हो गया, ऑड में ये माइनस है तो माइनस ही डाल देंगे, यहाँ सॉरी माइनस होगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये ठीक ही था, ये था वन बाई फोर का square one by sixteen square, one by two minus था, इसको माइनस से किया वन बाई फोर हो गया, वन का स्क्वायर वन ही हो गया, ये ठीक ही है। अब यहाँ माइनस है, एक ऑड में माइनस है तो यहाँ माइनस डाल दिया, one by two into two four हो गया, तो वन बाई फोर डाल देंगे, ए है और बी है तो ए बी डाल देंगे यहाँ। अब यहाँ क्या है, यहाँ भी ऑड में माइनस है तो माइनस ही हो जाएगा, ये टू ये टू कैंसिल हो गया, तो माइनस बी को वन से करेंगे तो माइनस बी ही होगा, तो माइनस बी हो गया। अब इस टू को यहाँ कर देंगे तो वन हो गया ऊपर में, ये प्लस ही है सब, plus one by two A, यही इसका आंसर है। ठीक है, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, चैनल को सपोर्ट करें और फ्रेंड्स में शेयर करें। अगर कोई डिफ़िकल्टी हो तो कमेंट बॉक्स में डालें, मैं उसका जवाब दूंगा। Thanks.